तिर्नमुल कॉंग्रेस सांसद महुआ मुईत्रा इन दिनों सवालों के घेरे में हैं। दरसल उन पर आरोप लगे हैं कि उन्होंने संसद में सवाल पूछने के बदले पैस लिये हैं। इसके बाद क्या होना था कि विपक्ष उन पर बिफर पड़ा है। लगतार बयान बाजी जारी है ऐसे में महुआ मुईत्रा ने एक बार फिर से बीजेपी सांसद निशिकान दूबे पर निशाना साथा। उन्होंने निशिकान दूबे को फर्जी दूबे करार दिया है। इसके अलावा उन्होंने केंद्रिय मंत्री अश्वनी वैशनव को भी आड़े हाथो लिया है। आयो जानते हैं इस वीडियो में क्या है पूरा मामला। तर्णमल कॉंक्रिस सांसद महुआ मुइतरा पर सवाल के बदले पैसे लेने का मामला इन दिनों काफी ज़्यादा कर्म है। महुआ मुइतरा ने बीज़िपी सांसद निशिकान दूबे पर निशाना साधा उन्होंने दूबे को फर्जी दूबे करार दिया है। इस दोरान महुआ मुइतरा ने अश्वनी वैशनव की लेटर को लेकर भी हमला बोला। है कि केंद्रे मंत्री दूबे ने वादा किया है कि नैशनल इन्फरमेटिक सेंटर लोग सभासमीती के साथ पूरा सहीओ करेगा। उनके दावे की पीछे की बज़ा है केंद्रे मंत्री अश्वी वैशनव ने दूबे की चुट्थी पर जवाब दिया है। उन्होंने उसमें कहा कि आरूबो की जाच करने में नैशनल इन्फरमेटिक सेंटर यानि के एन आईसी पूरा सहीओ करेगा। हालके ये कैसे हो सकता है के अश्वनी वैशनव के पत्र पर महुआ मुईतरा कोई प्रतिक्रिया ना दे। मुहित्रा ने बड़ा ही तीखा परहार करते हुए कहा मेरे खलाफ जाच में समर्थन का वादा करने वाले फर्जी डिग्री वाले अश्वनी वैशनव के पत्र के बारे में सुनकर खुशी हुई अब भी हवाई अड़े के एटीएस कक्ष में बच्चों के साथ अवैद नैशनल इन्फोमेटिक सेंटर ने दुबई से हुए लॉग इन सहित डीटेल जाच एजिंसी को दे दी हैं अब अश्वी वैशनव कह रहे हैं कि एनाईसी लोगसभा और एथिक्स कमीटी के कहने पर जानकारी देगा मुझ पर हमला करने के लिए बीजेपी का स्वागत है लेकिन अडानी गोडा शायद शेश रणनीतिकार नहीं है टीमसी सांसद महुआ मुईतरा ने पलटवार किया तो निशिकान दूबे भी चुप नहीं रहे उन्होंने सोशल मीडिया पर बिना किसी नाम के लिखा चोर मचाय शोर बतादे के हाल ही में निशिकान दूबे ने आरूप लगाया कि महुआ मुईतरा ने संसद में सवाल करने के लिए हीरा नंदानी गुरूप के सीओ से पैसे लिए है इसे हीरा नंदानी ने भी सुविकार किया साथ ही उन्होंने कहा कि अडानी गुरूप के मामले में पी एम मूदी की छवी खराब करने के लिए पैसे दिये गए इन आरूपों को महुआ मुईतरा ने खारिच किया है और कहा है कि ये सब चुप कराने के लिए किया जा रहा है फिल्हाल इस खबर में सिर्फ इतना ही बागी और खबरे देखने के लिए जुड़े रही है जन्सक्ता के साथ